वो तो एक परवाज़ है, पुरज़ोर एक आवाज़ है, खामोशियों की है ज़ुबान, चल दे तू चल दे कारवां, वो है जहाँ वो है जहाँ, लगती है जैसे आसमां, वो है यकीन वो रोशनी। Tejasvini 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 Tejasvini.
नमस्कार, Tejasvini में आप सभी का स्वागत है। हमारे यहाँ गुरु का स्थान ईश्वर से भी बड़ा माना गया है। दरअसल ईश्वर तक पहुँचाने का माध्यम भी तो गुरु ही है। समय के झंझावात पड़े, समय बदला, दौर बदले, लेकिन आज के दौर की भी अगर बात करें तो शिक्षक का स्थान वही है और उतना ही महत्वपूर्ण है और आगे भी ऐसा ही रहेगा, क्योंकि व्यक्ति को मनुष्य बनाता है उसका अध्यापक, व्यक्ति में चरित्र का निर्माण करता है उसका शिक्षक। और हमारे देश में ऐसे शिक्षकों की कमी नहीं है जिन्होंने अपना पूरा जीवन समर्पित किया है अपने छात्रों की भलाई के लिए, अपने छात्रों को बेहतर इंसान बनाने के लिए। और आज Tejasvini में भी हमारे साथ एक ऐसी ही शिक्षाविद मौजूद हैं और ये शिक्षाविद हैं जानी मानी अध्यापिका, शिक्षाविद, जिन्होंने शिक्षा के क्षेत्र में बहुत काम किया है, Gauri Ishwaran. गुरुर् ब्रह्मा गुरुर् विष्णु गुरुर् देवो महेश्वरा। सदियों से हमारे देश में गुरु या शिक्षक की व्याख्या इसी तरह से की जाती रही है, जिसमें गुरु को साक्षात ब्रह्म की संज्ञा दी गई है। लेकिन आज के बदलते दौर में एक शिक्षक की भूमिका क्या हो, इस पर काफी अरसे से बहस भी जारी है। लेकिन आज भी कुछ ऐसे शिक्षक हैं जिन्होंने अपना जीवन छात्रों के भविष्य के निर्माण के लिए समर्पित किया है। ऐसी ही एक शिक्षक हैं Gauri Ishwaran, जिनका जीवन मौजूदा और भविष्य के शिक्षकों के लिए एक मिसाल है। गौरी का मानना है कि जीवन में एक शिक्षक तभी संपूर्ण है जब उसमें एथिक्स, एक्सीलेंस और एंगेजमेंट का समावेश हो। The global education and leadership foundation की सीईओ और दिल्ली के संस्कृति स्कूल की संस्थापक प्रिंसिपल Gauri Ishwaran का मूल फोकस मूल्यपरक शिक्षा ही रहा है। वो मानती हैं कि बच्चों को एक बेहतर इंसान बनाने में शिक्षक के साथ-साथ माँ-बाप की भी बड़ी भूमिका है। अनेक शैक्षिक संस्थानों में विशिष्ट सलाहकार की भूमिका निभा रही और शिक्षा के क्षेत्र में अमूल्य योगदान के लिए पद्मश्री से सम्मानित Gauri Ishwaran हैं हमारी आज की Tejasvini.
Tejasvini.
तो आइए मुलाकात करें देश की जानी मानी शिक्षिका Gauri Ishwaran से। बहुत बहुत स्वागत है गौरी जी। आ, इतना लंबा अनुभव एक शिक्षक के तौर पर और शिक्षा के क्षेत्र में जो आपने काम किए हैं, अभूतपूर्व काम किए हैं, ये बताइए कि बच्चा जब छोटा होता है तो कई बार जिद करता है, शायद उसके जीवन में शिक्षक से बड़ा कोई होता नहीं है और हर बच्चा चाहता है कि वो शिक्षक बन जाए। तो क्या आप भी शुरू से ही ये चाहती थी कि मैं टीचर बनूंगी, अध्यापिका बनूंगी, या आप कुछ और चाहती थी?
एक्चुअली जब मैं छोटी थी, बालिका थी, तब इतना हम लोग करियर के बारे में सोचते नहीं थे।
हम्म। हम्म।
हम लोग एक्चुअली ज़्यादा खुश थे बच्चों बच, उस टाइम पर।
हाँ।
और मुझे पहले इच्छा था कि मैं पायलट बनूं।
ओ।
और फिर थोड़ी बड़ी हुई तो फिर वो हटके मुझे मन में लगा कि मैं ऑक्सफोर्ड जाऊं पढ़ने के लिए।
अच्छा।
पर ये सब कुछ नहीं हुआ और मेरी शादी हो गई।
ओहो।
और बाय एक्सीडेंट मैं अध्यापिका बनी।
हम्म। अच्छा।
मैं अपना मैं अपना बेटा को स्कूल छोड़ने गई तो उनका प्रिंसिपल मुझसे कहे कि हमारे यहाँ थोड़ा अभाव हो गया है, कोई दो तीन टीचर छुट्टी में चले गए, थोड़ा हमें मदद कीजिए।
हम्म।
और मैं कही कि फादर प्रिंसिपल मैं तो कभी पढ़ाई नहीं हूँ, तो वो बोले कि नहीं नहीं आप संभाल लेंगे, आप आ जाइए।
अच्छा। हाँ। हम्म।
तो इसी तरह मेरी करियर शुरू हुई।
ओहो।
और जब मैं क्लासरूम में गई और पढ़ाने लगी, इतना अच्छा लगा, तब मुझे लगा चलो मेरे जीवन के मकसद मिल गई।
ओहो।
और उस उस समय से हम बराबर स्कूल टीचिंग में रहे हैं।
आहा।
और मेरी यही दुख है कि इस पूरी दुनिया में और ख़ास करके इंडिया में भी स्कूल टीचर्स को जो सोशल स्टेटस, जो महत्व मिलना चाहिए वो नहीं मिलता है।
हम्म। हम्म।
तो एक मुझे कहानी याद आता है कि लोग मुझसे कहे आप स्कूल में क्यों पढ़ा रही हैं, आपको कॉलेज में पढ़ाना चाहिए, प्रोफेसर बनने से नाम ज़्यादा बनता है।
जी। अच्छा। हम्म। हम्म।
और मैं भी फिर इंटरव्यू लेके मुझे कॉलेज में नौकरी मिल गई थी।
अच्छा।
एक महीने काम करके मैं वापस स्कूल आ गई, क्योंकि स्कूल के बच्चों में जो एक सुंदरता, एक क्लैरिटी और एक अफेक्शन जो जेन्युइन है, वो आपको स्कूल के बच्चों में ही मिल सकती है।
हम्म।
और उनके साथ जो आपका ताल्लुक, जो आपका रिलेशनशिप बनता है, उसमें एक अलग खूबी है।
तो आपको जीवन का मकसद मिल गया जब आप बाय एक्सीडेंट आप एक स्कूल की टीचर बन गई।
यस।
लेकिन ये बताइए कि फिर उसके बाद जब ये जीवन का मकसद मिल गया तो फिर आगे का सफ़र, आगे की यात्रा कैसी रही, बच्चों के साथ में अनुभव कैसे रहे जिन्हें आपने लगातार शेयर किया और आप आगे आगे बढ़ती चली गई?
वेल, उसके बाद जब हमें, जैसे आप कहें अभी मकसद मिल गई, तो सबसे पहले तो मुझे एमए करने पड़ा, क्योंकि मैं बीए के बाद शादी हो गई थी और मुझे बीएड भी करने पड़ा।
अच्छा। हम्म। हम्म।
पर ये यहीं पर जो है ना, जो आप कहते हैं डेस्टिनी, जो भगवान साथ देते हैं, जिस स्कूल में मैं शुरू की थी वो हमें बहुत साथ दिए और बोले कि हाफ डे पढ़ाइए, हाफ डे आप जाके पढ़िए।
हम्म। हम्म। अच्छा।
तो वो चैलेंज थी, क्योंकि इतने सालों के बाद एग्ज़ाम का तैयारी करना इजी नहीं है, क्योंकि वो कंसंट्रेशन का आदत छूट जाती है, तो उसको दोबारा बनाने पड़ता है।
हम्म। हम्म।
वो बहुत बड़ी चैलेंज थी।
हम्म। हम्म।
उसके बाद बच्चों के साथ जो अनुभव मेरी रही है उसको हम पता नहीं हम कैसे डिस्क्राइब करें, क्योंकि इतनी संतु, संतुष्टि मुझे वो देती थी, इतना एक फुलफिलमेंट मिलता था, क्योंकि बच जो बहुत छोटे बच्चे हैं वो तो आपको भगवान समझते हैं एक्चुअली, बट आपके जो हाई स्कूल के बच्चे हैं उनके साथ ये दूसरी व्यवहार, दूसरी रिलेशनशिप हो जाती है, क्योंकि वो, वो अपने सब प्रॉब्लम्स को लेके आते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
और उस उम्र में जब वो तेरह से सोलह साल तक हैं, उस टाइम में स्कूल और अध्यापक अध्यापिका बहुत उनको इन्फ्लुएंस कर सकते हैं, अच्छे मार्ग दिखा सकते हैं।
हम्म।
और आजकल के ज़माने में बच्चों पर बहुत प्रेशर है।
बिल्कुल।
एक तो पेरेंट्स के पास टाइम नहीं है, दूसरी बात है करियर का इतना प्रेशर है और सब चीज़ में लोगों को 99 परसेंट आ जाती है, वो भी एक प्रेशर है, पीयर प्रेशर है।
हम्म।
इसीलिए एक स्कूल टीचर को उन प्रेशर को कैसे आप संभालें, वो बच्चों को सिखाना बहुत ज़रूरी है।
जी। तो गौरी जी, आप फिर संस्कृति स्कूल जिसका इतना नाम है, दिल्ली का एक जाना माना स्कूल हम जानते हैं, उसकी आप संस्थापक प्रिंसिपल बनी, तो ये जो काम था ये आसान तो नहीं होगा, इसमें बहुत सारी चुनौतियां आपने ज़रूर आपके सामने आई होंगी।
हाँ, पर उसको मैं ये भी कहूँगी, वो इतना जो हम जॉय, जितना इतना खुशी जो मुझे मिली उस उसको स्थापना कर, करने में, वो और कहीं नहीं मिला। क्योंकि एक चीज़ थी हमारे पास, एक मैनेजमेंट ऐसी थी जो हमें पूरे छूट दे दिया कि जो आपको ठीक लगता है एजुकेशन में, हम आपको पूरा पावर देते हैं, आप कीजिए। और मेरी बहुत बड़ी इच्छा थी, क्योंकि जो भी स्कूल में मैं पहले पढ़ाई, सब जगह खाली प्रेशर थी मार्क्स पर कि आपको कितना मार्क्स आए, स्कूल से भी प्रेशर, पेरेंट्स से भी प्रेशर, और जो बच्चे बिल्कुल टॉप में नहीं थे वो उनको लोग भूल जाते थे और उससे मुझे बहुत दुख होती थी। इसीलिए जब संस्कृति में हम एक हम एक प्रॉमिस ले लिए कि यहाँ पर सब बच्चे एक जैसे हैं, उनको 50 परसेंट आए या 90 परसेंट आए, क्योंकि मैं फुल्ली कन्विंस्ड हूँ कि हर एक बच्चे में कुछ खूबी है और ये कोई ज़रूरी नहीं है कि वो खूबी खाली मार्क्स हों।
हम्म।
तो इसीलिए हम स्कूल में बच्चे को खुश रखें, क्योंकि कहीं पर हम ये नहीं डिफरेंस दिलाए कि अच्छा आपको 99 99 नहीं आया तो आप बेकार हैं। हर एक बच्चा को हम ऐसा रखें कि आप भी कोई अनमोल रतन है और उसमें बहुत फ़ायदा हुआ।
जी, लेकिन ये बताइए जी, जो हमारा पूरा का पूरा सिस्टम है, जो हमारा ढांचा है, वो मार्क्स ओरिएंटेड है। बच्चों को एडमिशन नहीं मिलते अगर उनके मार्क्स नहीं आएंगे। एक शिक्षाविद होने के नाते आप क्या कुछ कोशिश करती हैं ख़ास तौर से इस पूरे शिक्षा के इस ढांचे को संवारने में, बनाने में, ताकि कुछ चीज़ें जो इसकी खामियां हैं उन्हें दूर किया जा सके?
देखिए, ऐसे स्कूल में आई मीन एजुकेशन सिस्टम में हमें आजकल ये एक समझना है कि आजकल का माहौल बदल गया है। अभी ट्वेंटी फर्स्ट इक्कीसवीं सदी में आगे क्या होगा कोई बता भी नहीं सकते हैं।
हम्म।
इसीलिए और इतने सारे करियर्स हो गए हैं, सब में आपको मार्क्स नहीं चाहिए, ऑप्शंस बहुत हैं। तो एक्चुअली स्कूल्स पेरेंट्स को एजुकेट करना है इस पर। आ, मेरे पास एक बच्चा था जिसको बड़ी मुश्किल से हम लोग पास कराए, उसका मेमोरी यादगार शक्ति ठीक नहीं थी, पर उस बच्चा बहुत क्रिएटिव था।
हम्म।
तो उसके मदर को हम एडवाइस किए इसको आप बी ए वी ए में मत भेजिए, इसको आप ग्राफिक डिज़ाइनिंग में लगाइए।
हम्म।
आज वो हमसे टेन टाइम्स ज़्यादा कमा रहा है, पर उसको ग्रेड्स कभी नहीं आए, वो खाली फिफ्टी परसेंट में पास हुआ।
बिल्कुल। हम्म हम्म।
तो इसीलिए हमें अपना होल एटीट्यूड को बदलना चाहिए कि ग्रेड से नहीं बच्चे बनते हैं।
हम्म।
आजकल बहुत इवेंट मैनेजमेंट, इतने सारे करियर्स हैं और पेरेंट्स को सोचना चाहिए कि बच्चा क्या करने चाहता है। मिस्टेक जो पेरेंट्स करते हैं ना कि उनके जो ख्वाहिश है वो बच्चों के थ्रू पूरा करने चाहते हैं कि हमारे एक फैमिली में सब इंजीनियर्स हैं तो ये भी इंजीनियर बनेगा, पर वो बच्चा शायद इंजीनियरिंग में इंटरेस्टेड नहीं है।
बिल्कुल।
और आई थिंक अभी सी बी एस ई में चेंजेस लाने वाले हैं कि सब बच्चों को ऐसा 90 प्लस मिलना इतना आसान नहीं होना चाहिए, क्योंकि आप इतना डिसअपॉइंटमेंट करते हैं, बच्चा को 95 परसेंट मिलता है और एडमिशन नहीं मिलती है, और उस बच्चे को आप क्या कहेंगे कि यू यू डू बेटर, वो और कितना बेटर कर सकता है।
हम्म। फिर भी एडमिशन नहीं मिलता। हाँ जी, सही बात है
तो ये सब सोच के हमारे whole education system needs to change.
जी। अच्छा, ये बताइए गौरी जी कि आजकल हम देखते हैं कि क्लासेस में काफ़ी बच्चे होते हैं, 40-45, कई सेक्शंस होते हैं, टीचर के ऊपर भी काफ़ी प्रेशर होता है, सिलेबस ख़त्म कराने का प्रेशर होता है। ऐसे में स्टूडेंट और टीचर का जो रिलेशनशिप है, शायद उसको टीचर बनाना भी चाहता होगा लेकिन बना नहीं पाता। आप बताइए कि क्या तरीका है उसको करने का ताकि जो रिलेशनशिप एक्चुअली उनमें होना चाहिए वो कहीं समय की कमी के भेंट ना चढ़ जाए?
एक्चुअली ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम समस्या है।
हम्म।
एक तो क्लासेस में तीस पैंतीस से बच्चे ज़्यादा नहीं होना चाहिए, मैक्सिमम फोर्टी, उससे ऊपर पर हमारे बहुत सारे गवर्नमेंट स्कूल्स वगैरह में साठ पचहत्तर बच्चे हैं, उनको कौन टीचर रियली देख सकता है।
बिल्कुल। सही।
और दूसरी बात है मैनेजमेंट का और प्रिंसिपल का सपोर्ट टीचर्स के लिए चाहिए, क्योंकि टीचर जो है वो क्यों मार्क्स के पीछे भागती हैं, क्योंकि ऊपर से प्रेशर आता है।
हम्म। स्कूल को रिकॉर्ड बनाना है।
हाँ, और आप आपके मार्क्स ठीक नहीं आए तो आपके इंक्रीमेंट नहीं मिलेगी, कितनी तरह से पनिशमेंट्स हो सकती है।
बिल्कुल।
ये सब हटा देना चाहिए और हम ये संस्कृति में किए थे और इट वर्क वेरी वेल.
हम्म।
और बहुत लोग मुझे कहे आपका स्कूल कभी नहीं चलेगा क्योंकि आप मार्क्स पर पूरा ध्यान नहीं दे रहे हैं, पर चल गया। इसके मतलब है कि वहाँ पर लोग हैं जो चाहते हैं कि अपने बच्चे खुश खुशी से स्कूल में पढ़ें और उनके ऊपर इतना प्रेशर ना आए। तो स्कूल जो बनाते हैं और गांव एजुकेशन डिपार्टमेंट जो है उनको इस पर जोर लगाना चाहिए कि marks are not the only thing in life.
हम्म। जी।
ज़िंदगी में आपका जो वैल्यूज़ हैं, आपके अंदर जो आत्मविश्वास है, ये सब भी बहुत इम्पॉर्टेंट है।
जी, तो हमारे साथ आज गौरी मैम यहाँ बैठी हैं और गौरी मैम की क्लास चल रही है Tejasvini में। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, तुरंत हाजिर होते हैं, आप कहीं ना जाइएगा। एक बार फिर से आपका स्वागत है Tejasvini में। आज हमारे साथ Gauri Ishwaran हैं जो कि ताउम्र अध्यापिका रही हैं और अध्ययन और अध्यापन और एजुकेशन के लिए इतना काम कर रही हैं। गौरी जी, स्कूलों में अगर हम बात करें तो अक्सर पीटीएम्स होते हैं। अब तो सरकारी स्कूलों में भी पीटीएम्स का शुरू कर किया है कई जगह, लेकिन हमने देखा है कि पीटीएम्स में सिर्फ और सिर्फ जो टीचर है वो एक साथ चालीस बच्चों के माँ बाप से करीब दो घंटे में मुलाकात करती हैं और उसमें भी वो बच्चे की क्या कमियां हैं उसको पेरेंट्स को बता देती है। कई बार ऐसा लगता है पेरेंट्स को कि जो कुछ है वो हम तक पहुंचा दिया और टीचर की रिस्पॉन्सिबिलिटी ख़त्म हो गई। ये बताइए कि ये सिस्टम का कितना बड़ा फेलियर आपको लगता है और इसमें क्या कुछ करना चाहिए स्टूडेंट्स और टीचर्स और अभिभावकों को मिलके कि बच्चे की भलाई हो सके, बजाय इसकी कि शिकायतों का उसका सेशन ना रहे।
एक्चुअली इससे मैं भी आपसे सहमत हूँ कि ऐसा नहीं चलना चाहिए, क्योंकि जब टीचर को, मैं जब अपने टीचर्स को यही कहती थी, जब आप कोई शिकायत करने चाहते हैं तो उसका आप सुझाव भी दीजिए। जैसे आप कहते हैं कि होमवर्क नहीं करता है, तो उनको ये भी एक पेरेंट्स को बताइए कि क्या इंसेंटिव दे सकते हैं बच्चों को कि वो होमवर्क करें, और उनसे ये भी पूछिए कि उनका क्या राय है कि स्कूल की तरफ से हम क्या करें। और दूसरी बात है, जो स्कूल में बच्चा ध्यान नहीं देता है उसके लिए हम पेरेंट्स को नहीं ब्लेम कर सकते हैं, क्योंकि जो स्कूल के अंदर होता है वो आपके कंट्रोल में है, पेरेंट्स तो और कहीं बैठे हैं। तो बहुत सारे टीचर्स की यही एक गलती हो जाती है कि वो कहते हैं कि क्लास में नहीं काम करता, लिखता नहीं है, तो और पेरेंट्स बेचारे डर के मारे कुछ बोलते नहीं हैं, क्योंकि हम कुछ कहने से शायद टीचर बच्चा को और कम मार्क्स दे दे। पर इसमें एक समझौता होना चाहिए कि जो स्कूल में होता है उसको स्कूल के कंट्रोल में है और उसमें आपको कोई पेरेंट्स का हेल्प चाहिए तो आप पेरेंट्स से मदद मांगिए, ये नहीं कंप्लेन कीजिए कि आपका बच्चा ठीक नहीं है, स्लो है।
स्लो है, हाँ, या काम नहीं करता।
और दू, दूसरी बात है, हमें ये भी सोचना चाहिए सब बच्चे एक लेवल पर नहीं सीखते हैं, कोई थोड़ा जल्दी सीखते हैं, कोई थोड़ा धीरे सीखते हैं।
हम्म। देर से सीखते हैं।
तो टीचर को क्लासरूम में ये ये सब मन में रखना चाहिए, पर इसके लिए हमें टीचर्स को ट्रेनिंग देना है,
हम्म, मैं इसी पे आ रही थी क्योंकि टीचर्स ट्रेनिंग जो है वो बहुत आउटडेटेड है। आपको क्या लगता है कि इस फील्ड में कितना कुछ काम करने की ज़रूरत है?
बहुत करना है, बिकॉज हमारे टी, टीचिंग मेथडोलॉजी इतनी आउटडेटेड है, टीचर ट्रेनिंग जहाँ पर भी हो इस देश में कम्प्लीटली आउटडेटेड है, और हम टीचर्स को ये नहीं सिखा पाते हैं कि एक क्लासरूम में 40 बच्चे हैं, सबका अलग अलग इंटरेस्ट, वेज ऑफ लर्निंग है, तो उनको आप कैसे संभालें।
हम्म। हम्म।
तो सम स्कूल्स वो खुद ट्रेनिंग करवाते हैं, पर ये कोई जवाब नहीं है। हमारे ट्रेनिंग को, जैसे मैं एक टीचर्स कॉलेज कोलंबिया यूनिवर्सिटी एक बार गई थी और हम कोई क्लासेस अटेंड किए ऐसे, और उसको देख के मुझे बहुत दुख हुआ कि उस तरह का ट्रेनिंग हम क्यों नहीं करते हैं यहाँ पर, क्योंकि टीचर्स को हम लोग सब इजीली गलती, उनको ऊपर हम गलती लगा देते हैं कि आप नहीं करते हैं, पर यदि आपको वो टूल्स नहीं दिए, यदि आप उनको सिखाएं नहीं और ट्रेनिंग नहीं किए, तो फिर कैसे हो सकता है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म। सही बात है।
तो उनको we have to train them, make them sensitive.
या
और दूसरी बात है, टीचिंग में वही लोग आना चाहिए जिनको बच्चों के लिए बहुत प्यार है, बिकॉज इफ बच्चों का लगा, बच्चों के लिए प्यार नहीं है तो आप कभी एक सक्षम अध्यापक नहीं बन सकते हैं।
जी अच्छा, आजकल तो इंटरनेट का ज़माना है, गूगल गुरु का ज़माना है, ऐसे में बच्चों को भी कई बार लगता है कि टीचर को क्या आता है। ये बताइए कि ये जो एक डिजिटल दुनिया है, इंटरनेट की दुनिया है, इसमें अध्यापक का स्थान और बच्चे उसके साथ में लिंक कर सकें, ये कितना ज़रूरी है और कितना मुश्किल काम है आज के टीचर्स के लिए इस चीज़ को भी संभालना?
एक तो टीचर्स वो टीचर ट्रेनिंग में ये भी हमारा एक अभाव है कि हम उनको टेक्नोलॉजी का कोई सही ट्रेनिंग नहीं देते हैं। यदि हम वो ट्रेनिंग दे तो टीचर्स क्लासरूम में मैनेज कर सकते हैं। दूसरी बात है, आजकल टीचर्स पुराने ज़माने जैसे chalk and black board teachers नहीं है ना, फैसिलिटेटर्स हैं। सो इफ़ बच्चा कोई क्लास में आके बोलेगा इंटरनेट पे मिल गया, तो टीचर को कोई ये शर्मिंदा नहीं होना चाहिए कहने में ठीक है बेटा मुझे नहीं मालूम, मैं पता कर लेती हूँ।
हम्म।
तो इसमें कोई ख़राब फीलिंग होने की कोई ज़रूरत ही नहीं है।
सही बात। हम्म।
और दूसरी बात है, इंटरनेट में इतना इंफॉर्मेशन ओवरलोड है कि टीचर का डेफिनेटली रोल है बच्चों को गाइड करने के लिए कि किसको हम सही माने, किसको नहीं सही माने, कौन कौन से साइट्स में हम जाना चाहिए, किस में हम नहीं जाना चाहिए।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म।
इसमें सब बच्चों को तो गाइडेंस तो चाहिए ही चाहिए और वो टीचर ही दे सकती है।
हम्म। जी।
और दूसरी बात है, मैन जैसे बोलते हैं इंग्लिश में, man is a social animal, तो हम लोग अकेले में नहीं रह सकते हैं। तो जितना भी आपका टेक्नोलॉजी हो, एक तो ह्यूमन फेस तो चाहिए,
जी।
तभी तो रिलेशन, जैसे कैसे हम लोग की समाज में हम कैसे बीतते हैं, रिलेशनशिप पर ही तो बीतते हैं ना, कि आप और हम में एक रिलेशनशिप है तो हम एक दूसरे के लिए कोशिश करेंगे अच्छे करने के लिए, अच्छे सिटीजन बनने के लिए। ये सब खाली टेक्नोलॉजी से नहीं होगा।
जी, लेकिन हम देख रहे हैं कि जिस तरह का आजकल माहौल है, स्कूलों में सेक्सुअली अब्यूज़ हो रहे हैं बच्चे, बहुत सारे इश्यूज़ हैं, बहुत अब्यूसिव लैंग्वेज का इस्तेमाल कर रहे हैं बच्चे, जो वो स्कूल से सीख कर आते हैं, अपने साथियों से सीख कर आते हैं। ऐसे में टीचर के रोल को आप कैसे देखती हैं और किस तरह से टीचर्स टैकल कर सकती हैं इस सिचुएशन को स्कूल में?
थी जूनियर स्कूल से यदि शुरू करके आएँ और हम बच्चों को सिखाएं सही क्या सही है क्या नहीं सही है, 80% ऑफ बच्चे वो रास्ते में आ जाते हैं। 20% का साथ फैमिली प्रॉब्लम्स और कुछ हो सकता है। और ये सेक्सुअल अब्यूज़ जो हम बात कर रहे हैं अभी सब निकल आ रही है। और जहाँ तक स्कूल में मेरा एक्सपीरियंस था, मोस्ट सेक्सुअल अब्यूज़ फैमिली और फ्रेंड्स में होती है। ऑफ कोर्स पेपर्स ये बाहर वाले सब पब्लिश करते हैं और फैमिली क्या करती है, वो बाहर नहीं आके लोगों को नहीं बताने चाहते हैं, वो पुलिस में रिपोर्ट बहुत बार नहीं करते हैं। So maximum sexual abuse known people से होता है। तो स्कूल के अंदर if you look, rampant sexual abuse सब स्कूल्स में नहीं है। स्कूल कैसे चलता है, उसके कैसे मैनेजमेंट है, उसके ऊपर खास डिपेंड करता है। But usually most of the children are abused at home, either some close family friend और कोई रिलेटिव।
मैक्सिमम उस उ, उसी में पड़ता है। But we have to teach children छोटे बच्चों को हमको सिखाना है कि यदि गलत तरीके से कोई आपके पास आए उसको आप कैसे पहचानेंगे और किसके पास जाके आप रिपोर्ट करेंगे ये स्कूल में कर, करना बहुत ज़रूरी है।
अच्छा।
सेक्स एजुकेशन भी स्कूल में बच्चों के लिए चलाना बहुत ज़रूरी है।
बिल्कुल। हाँ।
अनफॉर्चुनेटली हमारे देश में हम इसके बारे में बात करने से हिचकते हैं।
बिल्कुल। अच्छा, जब हम मॉरल एजुकेशन की बात करते हैं, हम नैतिकता की बात करते हैं, आपने तो तीन ईज की बात करते हैं आप, आ, ये बताइए कि कहाँ है, क्या आपको लगता है कि स्कूलों में नैतिकता की शिक्षा कोई दे रहा है, और अगर दे रहा है तो क्या कोई उसे सुन रहा है?
हम्म।
आ, क्या इसके बारे में स्कूल्स और टीचर्स कभी आ, जानने की कोशिश करते हैं?
ये तो बहुत ज़रूरी है, पर अभी शुरुआत हुई है। सीबीएसई भी प्रिस्क्राइब कर रही है, दिल्ली गवर्नमेंट में वो हैप्पीनेस करिकुलम ले आए हैं, अभी शुरू हुआ है, बट ये बहुत ज़रूरी है। और जो हमारी, जो आप अभी इसके पहले बैड लैंग्वेज ये सब जो बात कर रहे हैं, इट इज़ बिकॉज़ हम ऐसे वाला करिकुलम की अभाव थी स्कूल में, खाली हम मैथ्स, फिजिक्स, केमिस्ट्री इसी पर जोर लगाए और उनका कैरेक्टर, चरित्र के बारे में कोई फिक्र नहीं किया।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
पर अभी उसके लिए करिकुलम बन रहा। जिस संस्था में अभी काम कर रही हूँ, हम यही किए हैं, हम एक करिकुलम तैयार किए हैं जिस पर ये मॉरल वैल्यूज़ पर जोर लगाए हैं।
हम्म।
पर आपको ये भी समझना है कि आजकल के बच्चा मॉरल वैल्यूज़ करके नहीं सुनेगा, तो आप उनको समझाना है कि ये क्यों ज़रूरी है।
बिल्कुल। हम्म।
क्योंकि टीम मैनेजमेंट, आप टीम में काम करेंगे तो टीम में करेंगे तो आपको वैल्यूज़ चाहिए ना कि दूसरा का ऊपर विश्वास करना, लॉयल रहना, तो टीम कोलैबोरेशन, फिर नेगोशिएशन कैसे करेंगे, दूसरों का आप लिसनिंग कैसे करेंगे, आप अपना अंतरात्मा में आपको क्या चाहिए आप वो कैसे समझेंगे। क्योंकि यदि आप अपना अंतरात्मा का नहीं समझेंगे तो बाहर का दुनिया से आपका सही टच कभी नहीं होगा। तो ये सब सिखाना बच्चों को बहुत बहुत ज़रूरी है।
हम्म।
खुशी की बात है कि अभी ये लोगों की माइंड में आ गया है and CBSE I think इस साल से करिकुलम कर रही है।
जी।
और हम जो करिकुलम किए हैं वो अभी 8000 स्कूल में चालू हैं और राजस्थान में तो हम सब गवर्नमेंट स्कूल्स में किए हैं। और शुरू में मैं सोची कि पता नहीं ये कैसे होगा रूरल एरियाज़ में, पर रूरल एरियाज़ में सबसे बेस्ट चला है।
जी, ख़ास तौर से जो बच्चे जो डिसएडवांटेज, सोशली डिसएडवांटेज बच्चे हैं, गरीब बच्चे हैं, जिनके लिए शिक्षा बहुत दूर की कौड़ी है, ख़ास तौर से ऐसे बच्चों के लिए आप क्या कुछ प्रयास कर रही हैं?
एक तो हम कोशिश कर रहे हैं कि इन्हीं स्कूल्स में जाके हम आ, हम कर हिस्ट्री सिविक्स ये सब नहीं देखते हैं। उनको मैं हम कोशिश करते हैं कि उनको आत्मविश्वास दें कि आपके अंदर भी टैलेंट है, आप कर सकते हैं और उनको एंटरप्रेन्योरशिप में हम थोड़ा एजुकेशन देते हैं कि आप गाँव में बैठे बैठे बहुत बहुत कुछ कर सकते हैं। दूसरी हम सरकार के साथ जैसे ये जवाहर नवोदय विद्यालय हैं उसमें हम साथ देते हैं और दिल्ली में ये राजकीय प्रतिभा विकास विद्यालय में और उसके अलावे आई थिंक पूरे देश में यदि ये जो एच सी एल कंपनी है, एक दो स्कूल शुरू किए हैं विद्या ज्ञान, जहाँ बच्चे छठी क्लास में आते हैं with no knowledge of English, इतने बुर गरीब घर से कि मैं आपको बता भी नहीं सकती हूँ।
हम्म हम्म जी।
और बाय द टाइम वो बारहवीं ख़त्म कर देते हैं, पास करते हैं, आप उन बच्चों को पहचान पहचानेंगे नहीं। और इस साल छः बच्चे यूएस में फुल स्कॉलरशिप में गए हैं।
हम्म क्या?
तो हमारे देश में ऐसे हमें बहुत सारे स्कूल्स खुलना चाहिए।
जी।
और दूसरी जवाहर नवोदय विद्यालय बहुत अच्छी काम कर रही है, वहाँ पर भी ये डिसएडवांटेज बच्चों के लिए आ, सही शिक्षा मिल रही है।
तो चलते चलते जीवन भर आपने अध्यापन काम किया है और आज भी बच्चों के बारे में और अध्यापन से कहीं ना कहीं जुड़ी हुई हैं। ये बताइए कि अब भविष्य में आप क्या चाहती हैं, ख़ास तौर पर किस किस तरह के इंस्टीट्यूशंस चाहती हैं आप देश में आए जिससे हमारे बच्चे और बेहतर मनुष्य और इंसान बने?
विद्या ज्ञान जैसे स्कूल्स, बट एक डिफरेंस के साथ मोर इंक्लूसिव स्कूल्स में हमें अलग नहीं करना चाहिए कि ये गरीब बच्चे हैं और ये रिच बच्चे हैं, ऐसे नहीं होना चाहिए। स्कूल्स में समाज के सब सेगमेंट से लोग होना चाहिए। एंड मेरा यही है कि जब नेक्स्ट जनरेशन ऑफ इंडियंस होंगे तो सब मिल के रहेंगे और ये ना हो कि इसको कमी है और उसका ज़्यादा है, ये हट जाना चाहिए। और दूसरी बात है, जैसे हम ई डब्ल्यू एस बच्चों को लाए हैं स्कूल में, दुख की बात है कि उनको पूरा इंटीग्रेट करने में कोई कोशिश नहीं कर रहे हैं। एक जनरेशन के लिए तकलीफ होगी, बट इन बच्चों के जो बच्चे आएंगे उनका तो ज़िंदगी दूसरी होगी ना, और तब उसी को हमें पालन करें तभी सोसाइटी में इक्विटी आएगी।
जी, और हमें उम्मीद है कि आप अपने इस काम में इसी प्रकार से लगन से लगी रहेंगी। बहुत बहुत धन्यवाद मैम हमारे साथ बात करने के लिए, शुक्रिया।
धन्यवाद, थैंक यू सो मच.
तो ये थी Gauri Ishwaran मैम जिनकी आज क्लास हुई और हमने जाना कि आखिर देश में शिक्षा और शिक्षण और अध्यापकों का क्या कुछ रोल होना चाहिए। अगले हफ्ते एक और ऐसी शख्सियत से आपकी मुलाकात कराएंगे, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, नमस्कार।